नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube channel PFP में। आज हम Info Edge के बारे में चर्चा करने वाले हैं। स्टॉक में 6% की शानदार तेजी नजर आती है, तो आगे आने वाले समय में क्या ये स्टॉक और भी ज़्यादा ऊपर जा सकता है या फिर वापस पहले की तरह आपको एक रेंज में फंसता हुआ नजर आ सकता है। ऐसी सिचुएशन में एज ए रिटेलर हमें क्या करना चाहिए, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले कंपनी के क्वार्टर रिजल्ट्स पर नजर डाल देते हैं। फिलहाल ही इसके रिजल्ट्स आए हैं और रिजल्ट्स के बाद ये स्टॉक 6% ऊपर गया है। नेट सेल्स आपको 66% बढ़ता हुआ नजर आता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। लेकिन नेट प्रॉफिट में देखिए 98% की गिरावट हुई है, एबिटा 53% ऊपर है। तो जैसे ही यहाँ पर लोगों ने देखा कि भाई 98% प्रॉफिट नीचे गया है, तो एक्सपेक्टेड था कि Info Edge में बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेगी। लेकिन देखिए यहाँ पर थोड़ी सी टेक्निकलिटीज आपको देखनी पड़ती है। आप जो नेट प्रॉफिट यहाँ पर देख रहे हैं 7,300 करोड़ का, ये वन टाइम नेट प्रॉफिट था। जोमैटो लिस्ट हुआ था, उसका वन टाइम गेन हुआ था, इसीलिए आपको इतना बड़ा प्रॉफिट देखने को मिला और इसीलिए अभी आपको 98.6% की गिरावट नेट प्रॉफिट में नजर आ रही है। बाकी कंपनी के ऑपरेशंस में इतना कुछ खराब नहीं हुआ है कि 98% का प्रॉफिट ड्रॉप आपको देखने को मिले। तो इसीलिए यहाँ पर कई बार ये देखना पड़ता है कि भाई वन टाइम गेन है या नहीं है, वो देखने के बाद हमें पता चलता है कि किस प्रकार से आपको यहाँ पर प्रॉफिट ऊपर नीचे होता हुआ नजर आया। या फिर आप एबिटा देखिए, एबिटा में आपको पता चल जाएगा। एबिटा देखिए 53% ऊपर है, मतलब जो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस है और जो प्रॉफिट फ्रॉम ऑपरेशंस हम कहते हैं, जो मेन इनकम है यहाँ पर कंपनी का मेन बिजनेस है, वो आपको ओवरऑल अच्छा ही चलता हुआ नजर आता है और इसीलिए स्टॉक में आपको एक अच्छी रैली भी देखने को मिली है। फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें, फाइनेंशियल ट्रेंड आपको यहाँ पर बहुत ही अच्छा नजर आता है। रीजन मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, वन टाइम गेन देखने को मिला है, तो एक्चुअली यहाँ पर इसे ज़्यादा हम कंसिडर नहीं कर सकते हैं क्योंकि वन टाइम गेन था। रिटर्न रेशियोज के बारे में बात करें, आर ओ ई 74% है, आर ओ सी 4% है, आर ओ ए 62% है। यहाँ पर भी इंक्रीज आप देख पाएंगे, ये इंक्रीज क्यों हुआ है रीज़न आपको पता है, जिस वजह से आपको यहाँ पर प्रॉफिट में इतना ड्रॉप देखने को मिला है। लेवरेज रेशियो के बारे में बात करें, डेट टू इक्विटी जीरो है, कंपनी पर कोई कर्जा नहीं है, ये बहुत अच्छी बात है। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो 189 का है, तो यहाँ पर लेवरेज रेशियो तो आपको अच्छे ही नजर आते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें, टोटल प्रमोटर होल्डिंग है 38.11%, जिसमें से कुछ भी प्लेज नहीं है। म्यूचुअल फंड साढ़े दस परसेंट, अदर डी आई आई छः percent, F I I बत्तीस percent, retail and other category में तेरह परसेंट की हिस्सेदारी है। Share holding pattern overall decent नजर आता है। अगर प्रमोटर के पास ज्यादा होल्डिंग होती पचास परसेंट से ज्यादा तो और भी अच्छी बात हो जाती, लेकिन कम है। लेकिन ऐसा नहीं है कि रिटेलर्स यहाँ पर भरे पड़े हैं, इंस्टीट्यूशंस का इंटरेस्ट अच्छा नजर आता है। हालांकि रीसेंट ट्रेंड थोड़ा सा नेगेटिव है, म्यूचुअल फंड धीरे धीरे अपना स्टेक यहाँ पर कम कर रहे हैं।
अदर डीआईआई का स्टेक तो बढ़ रहा है, एफआईएस के बारे में बात करें इनका स्टेक कंटिन्यूअसली कम होता जा रहा है और रिटेलर्स का स्टेक हमें बढ़ता हुआ नजर आता है। तो रीसेंट ट्रेंड में एक्चुअली नेगेटिव पॉइंट थोड़े से ज़्यादा नजर आते हैं। वैल्यूएशन के बारे में बात करें तो 10 का पीई रेशियो है जो कि एवरेज पीई रेशियो नजर आता है। रीजन यहाँ पर आपको भी पता है कि इतना कम वैल्यूएशन क्यों नजर आ रहा है, वन टाइम गेन हुआ था। अभी जब नेक्स्ट क्वार्टर रिजल्ट्स आ जाएंगे तब आपको ट्रेलिंग 12 मंथ्स बदलते हुए नजर आएंगे। एक्चुअली ऑलरेडी ट्रेलिंग 12 मंथ्स बदल चुके हैं। ये सितंबर का रिजल्ट आया तो लास्ट सितंबर का रिजल्ट अभी ट्रेलिंग 12 मंथ्स में नहीं आने वाला है, तो इस हिसाब से आपको चेंज देखने को मिलेगा। शायद यहाँ पर अभी तक अपडेट नहीं हुआ होगा। सेक्टर का पी रेशियो 29 है, प्राइस टू बुक रेशियो 3 के आसपास है, जो कि ओवरऑल एवरेज पीई से नीचे नजर आता है। Low price to book ratio यहां पर आपको नजर आता है, हिस्टोरिकली लोअर साइड पे ये ट्रेड कर रहा है। स्टॉक के चार्ट पर आप देख पाएंगे किस प्रकार से 6000 6500 के लेवल से स्टॉक में गिरावट देखने को मिली। स्टॉक अप्रॉक्सीमेटली 3500 के आसपास आया, रिकवरी देखने को मिली, वापस 4500 के लेवल से गिरावट देखने को मिली और वापस ये स्टॉक ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। फिलहाल ये स्टॉक अपने सारे मूविंग एवरेज के ऊपर है, अच्छी बात है, और आपको बाइंग भी अच्छी अच्छी खासी होती हुई नजर आई है। वॉल्यूम के साथ आपको ये तेजी देखने को मिल रही है। डेली आरएसआई 66 का लेवल है, मोमेंटम फिलहाल अच्छा नजर आता है। डेली चार्ट पे इंपॉर्टेंट लेवल्स के बारे में बात करें, जो सपोर्ट हमें यहां पर नजर आएगा, जहां से आपको ये रीसेंट ब्रेकआउट देखने को मिला है, वही लेवल हमारे लिए सपोर्ट की तरह काम करेगा। अप्रॉक्सीमेटली 4000 से 4050 का जोन। रेजिस्टेंस के बारे में बात करें, 4500 का हमारा रेजिस्टेंस का एरिया है। वीकली चार्ट पे चलते हैं। वीकली चार्ट पे हमारा जो रेजिस्टेंस का एरिया है ऑलमोस्ट सेम नजर आता है, 4500 4600, यही लेवल आपको पहले भी एज ए रेजिस्टेंस देखने को मिला था। सपोर्ट के बारे में बात करें, 4000 का लेवल वीकली चार्ट पे भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वीकली चार्ट पे आपको नजर आएगा कि यहाँ पर एक राउंडिंग बॉटम बनता हुआ नजर आया, यहाँ पर कुछ हफ्ते ट्रेड किया, फिर आपको एक रेंज ब्रेकआउट देखने को मिला था। रेंज ब्रेकआउट हुआ, वीकली चार्ट पे अच्छी खासी कैंडल्स बनी है, इसीलिए ये लेवल इंपॉर्टेंट हो जाता है और यहाँ पर भी वैलिड हो जाता है। मंथली चार्ट पे चलते हैं। मंथली चार्ट पे अगर हम देखने जाएंगे तो हमारा जो रेजिस्टेंस है अप्रॉक्सीमेटली 4700 का लेवल तो है ही, लेकिन 5000 का लेवल भी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह काम करने वाला है। तो ये पूरा जोन एक्चुअली इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। ये जोन एज ए रेजिस्टेंस हमें यहाँ पर नजर आता है। पहले भी आप देख पाएंगे, पहले भी ये रेजिस्टेंस रहा था, फिर एक तेजी देखने को मिली। अगर स्टॉक बुलिश रहता है तो गिरावट होगी, यहाँ से आपको रैली देखने को मिलेगी, लेकिन थोड़ा और वीक है तो एटलास्ट यहाँ से आपको रैली देखने को मिलनी चाहिए। ये लेवल भी आपको टूटता हुआ नजर आया, मतलब स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा वीकनेस है। तो अभी ये लेवल, सारे लेवल्स एज ए रेजिस्टेंस काम करेंगे। जब तक ये स्टॉक 5000 के ऊपर नहीं चला जाता है तब तक मंथली चार्ट पर ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होगा, बहुत बड़ा मोमेंटम हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। सपोर्ट के बारे में बात करें, सपोर्ट थोड़ा सा नीचे शिफ्ट हो जाता है, 3700 के आसपास इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, क्योंकि कितनी भी गिरावट हुई मंथली क्लोज इसके नीचे आपको होता हुआ नजर नहीं आया था। तो अब ऐसे सिचुएशन में एज ए रिटेलर हमें करना क्या चाहिए?
अगर हम शॉर्ट टर्म के लिए काम करना चाहते हैं तो साढ़े चार हज़ार का रेजिस्टेंस हमारे सामने है और चार हज़ार का सपोर्ट हमारे सामने है। बाय चांस आपको ये स्टॉक थोड़ा और नीचे आता हुआ नजर आता है, स्लोली स्लोली गिरावट होता है, रिट्रेसमेंट होता है, तो चार हज़ार से करके चार हज़ार पचास के जोन में आप खरीदारी अटेम्प्ट कर सकते हैं। या फिर अगर ये स्टॉक हायर लेवल पे सस्टेन हो जाता है, हायर मतलब चार हज़ार तीन सौ, चार हज़ार पाँच सौ के रेंज में सस्टेन हो जाता है, फिर ब्रेकआउट देता है, तो यहाँ पर ब्रेकआउट पे खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं पाँच हज़ार के लिए। इस हिसाब से हमारा स्विंग ट्रेड का प्लान हो सकता है। पोजिशनल ट्रेड के बारे में बात करें तो पोजिशनल ट्रेड के लिए मेरे हिसाब से फिलहाल थोड़ी सी अपॉर्चुनिटी अच्छी नजर आती है। यहाँ पर हमें आगे आने वाले समय में अच्छे मौके मिल सकते हैं पोजिशनल ट्रेड में एक लंबी खरीदारी करने के लिए, क्योंकि आप देख पाएंगे आपको यहाँ पर एक type of trend line breakout की तैयारी भी नजर आती है। अभी तक ये ब्रेकआउट हुआ नहीं है और ऑफकोर्स हॉरिजॉन्टल यहाँ पर जो रेजिस्टेंस है ये टूटेगा तो एक एडिशनल कंफर्मेशन हमें मिल जाएगा। लेकिन अच्छी बात क्या है, वीकली चार्ट पर अगर हम देखने जाते हैं तो वीकली चार्ट पर सिचुएशन पहले कैसी थी, एक क्लियर डाउन ट्रेंड यहां पर चल रहा था, इसमें कोई डाउट नहीं था। लेकिन फिलहाल देखिए गिरावट हुई, ये रिकवरी हुई, ये स्टॉक ऐसे नीचे नहीं आया है, यहां पर आपको गिरावट के बाद रिकवरी नजर आई है। तो अभी ये लेवल नीचे से भी आपको एक ट्रेंड लाइन यहां पर नजर आती है, ऊपर से भी आपको एक ट्रेंड लाइन नजर आती है। तो वीकली चार्ट पे अप्रॉक्सीमेटली आठ बारह महीनों का आपको यहाँ पर एक चार्ट पैटर्न नजर आता है। तो अगर उसका ब्रेकआउट होता है तो वहां पर कन्विक्शन के साथ पोजिशनल ट्रेड के लिए हम अच्छी खासी खरीदारी कर सकते हैं। तो अभी एक पैटर्न यहाँ पर नजर आता है। तो अभी ये स्टॉक हम ये नहीं कहेंगे कि अभी इसका ट्रेंड स्ट्रांग हो गया है, लेकिन अभी ट्रेंड वीक भी नहीं है। अभी इसका वीकली चार्ट पे जो ट्रेंड है वो थोड़ा सा साइडवेज हमें नजर आता है। जब तक इस रेंज में स्टॉक ट्रेड कर रहा है, चार हज़ार के ऊपर है, पाँच हज़ार के नीचे, ये रेंज हमारे लिए वीकली चार्ट पे साइडवेज रेंज रहेगा। यहाँ पर हम बुलिश पोजिशन बनाने की अपॉर्चुनिटीज को ढूंढते रहेंगे। तो हमारा प्लान किस प्रकार से रहेगा, जैसे कि हमने स्विंग ट्रेड में डिस्कस किया, बाय चांस यहाँ पर गिरावट होती है तो अगर ये स्टॉक आपको 4000 4050 के आसपास मिलता है तो पोजिशनल ट्रेड के लिए आप यहाँ पर 25-30% की क्वांटिटी खरीद सकते हैं। हमारा जो स्टॉप लॉस रहेगा इस एरिया के नीचे रहेगा, 3700 के आसपास हम अपना स्टॉप लॉस रख सकते हैं। हमारा जो टारगेट रहेगा ऑल टाइम हाई का लेवल रहेगा। जैसे जैसे स्टॉक ऊपर जाएगा, 5000 के ऊपर गया क्वांटिटी ऐड करेंगे, साढ़े पाँच के ऊपर गया क्वांटिटी ऐड करते जाएंगे और सात हज़ार का हमारा टारगेट रहेगा। लॉन्ग टर्म के बारे में बात करें तो लॉन्ग टर्म के लिए देखिए Info Edge कोई खराब कंपनी नहीं है, स्टार्टअप्स में कई बार इन्वेस्ट करती है और इससे कई ज़्यादा फायदा भी Info Edge को हुआ भी है। लेकिन जोमैटो, पॉलिसी बाजार, इसकी लिस्टिंग के बाद क्या हो गया, वो स्टॉक का सेंटिमेंट कैसा है उससे Info Edge का सेंटिमेंट पता चल जाता है। तो इसीलिए यहाँ पर जोमैटो और पॉलिसी बाजार अच्छा परफॉर्म करेंगे तो नौकरी भी आपको कंपेरेटिवली अच्छा परफॉर्म करता हुआ नजर आएगा। तो लॉन्ग टर्म के लिए निवेश तो आप कर सकते हैं, लेकिन स्टॉप लॉस लेकर चलना पड़ेगा, क्योंकि इसमें कैसा हो गया है, Info Edge का खुद का बिजनेस भले ही ठीक है, लेकिन अगर जोमैटो का बिजनेस खराब हो गया तो स्टॉक एकदम से नीचे आ जाएगा। तो इसीलिए आपको यहाँ पर स्टॉप लॉस के साथ ही काम करना है। डिपेंडेंसी दूसरे स्टॉक पर भी थोड़ी सी बढ़ गई है, तो यहाँ पर काम कैसे करना है, या तो आप अभी खरीदना चाहे खरीद सकते हैं, या फिर ये चार हज़ार ये एरिया में आता है, खरीद सकते हैं। आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा 3700 का ही रहेगा। इसके नीचे जाता है तो स्टॉक में यहाँ पर एनी हाउ हमें एग्जिट करना ही है, क्योंकि स्टॉक फिर से वीक हो चुका है। फिलहाल जो स्ट्रेंथ हमें स्टॉक में नजर आती है वो स्ट्रेंथ गायब हो जाएगी अगर 3700 के नीचे स्टॉक आ जाता है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आता है, कुछ सीखने को मिलता है। Thank you, stay happy, happy investing.